जय मसीह की। परमेश्वर के नाम की स्तुति हो। हम पिछले भाग में फीबे कुछ हम लोग पढ़ के मनन करके आ रहा था। उसमें हम लोग फीबा के विषय में हम लोग यही देखे थे कि फीबा जो शब्द का अर्थ, उसका जो शब्द का अर्थ के अनुसार फीबा अपने जीवन को बिताया। और हम देखे थे फीबा एक अच्छा रिलेशनशिप कीप करने वाली थी। और दूसरा, हाँ, तीसरा हम देखे थे फीबा परमेश्वर का वचन का वाहक थी। ऐसा करके हम लोग तीन पॉइंट को फीबा के जीवन से हम लोग देख चुके हैं। आज का मनन के लिए हम लोग देखेंगे चौथा पॉइंट हम लोग फीबा के विषय में देखेंगे। रोमियो का पत्री सोलहवां अध्याय पहला और दूसरा पद में हम लोग यही ये पा सकते हैं। मैं तुमसे फीबा के लिए जो हमारी बहन और किंग्रिया की कलीसिया की सेविका है विनती करता हूँ। हम देख सकता हूँ इधर फीबा कौन है करके। फीबा किंग्रिया की कलीसिया की सेविका है। एक सेविका, एक सेविका के रूप में ये काम किया है। तो सेविका मतलब क्या है? सेवा करने वाली। कहाँ फीबा सेवा किया? फीबा कलीसिया में सेवा किया। तो कलीसिया में बहनों का क्या रोल है? कलीसिया में सेविका का क्या रोल है? कलीसिया में क्या सेवा करना है? तो हम देखेंगे पहला तीमुथियुस पाँच का दस में, पहला तीमुथियुस पाँच का दस, और भले भले कामों में सुनाम रही हो, जिसने बच्चों का पालन पोषण किया हो, अतिथि के अतिथि की सेवा की हो, पवित्र लोगों के पाँव धोए हो, दुखियों और सहायता की हो, दुखियों की सहायता की हो, और हर एक भले कामों में मन लगाया हो। यहाँ पर हम लोग आ, कुछ कुछ सेवा के विषय में हम लोग देख सकते हैं। से एक बहन या एक व्यक्ति सेविका या सेवा करने वाली बनना है तो उनके जीवन में ये सब होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम इधर देख सकते हैं बच्चों को पालन पोषण करना है।
बच्चे को पालन पोषण करना। मेरे ख्याल से फीबे अपने परिवार में बच्चे का पालन पोषण किया है। कैसे हम बच्चे को पालन पोषण करना, इफिसियों का पत्री हम छः अध्याय में हम लोग पाते हैं कि परमेश्वर का प्रभु यीशु मसीह का शिक्षा को हम लोग बच्चे लोग को सिखाना है करके उधर हम देख सकते हैं। छः का चार पद, हे बच्चे वालों, अपने बच्चों को रिस न दिलाओ, परंतु प्रभु की शिक्षा और चेतावनी देते हुए उनका पालन पोषण करो। तो बच्चे लोग को हम लोग चेतावनी देते हुए पालन पोषण करना है। क्या क्या पालन पोषण करना है? प्रभु की शिक्षा की पालन पोषण करना है। यीशु मसीह कौन है? परमेश्वर कौन है? परमेश्वर हमारे लिए क्या किया है? परमेश्वर हमारे जीवन में क्या उपकार दिया है? परमेश्वर का गुण, परमेश्वर कैसे अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह संसार में बिताया, ये सब बातें हम लोग अपने बच्चों को सिखाना है। कैसे सिखाना? चेतावनी देते हुए सिखाना। हम सब परमेश्वर का आ, क्या है, शिक्षा देने वाले लोग हैं अपने बच्चों को, लेकिन हम कभी भी चेतावनी देते हुए शिक्षा नहीं देते हैं। हम अपने बच्चों को चेतावनी के साथ हम क्या करना है, परमेश्वर का प्रभु की शिक्षा को देना है। अपना बच्चे को पालन पोषण करना है। आत्मीय रूप से या भौतिक रूप से हम लोग प्रभु बच्चे लोग को पालन पोषण करना है। दूसरी बात क्या है, भले कामों में फिर आते हैं अतिथियों की सेवा की है। फीबा अपने जीवन में अतिथियों की सेवा किए हैं, इसलिए वो सेविका है करके क्या है प्रभु के दास प्रेरित पौलुस ने बताया गया है। एक सेविका बनने के लिए हमको क्या करना है, अतिथियों की सेवा करना है। अपने घर में अतिथियों को, जब लोग आते हैं अपने घर में, परमेश्वर का दास लोग हो, दूसरे लोग हो, विश्वासी लोग हो, कोई भी हमारे घर में आने के समय हम लोग को क्या करना है, उनकी सेवा करना। उनकी सेवा कैसे करना है, एक तन मन होकर हम लोग उनकी सेवा करना है। सेवा करने के समय हम कुड़कुड़ाना नहीं है, हम मन में उदास नहीं होना है। एक आनंद के साथ हम परमेश्वर की से लोगों का सेवा करना है। प्रभु हमें उसके लिए सहायता करे। तीसरी बात इधर क्या है, तीसरी बात यह है पवित्र लोगों के पाँव धोना।
पवित्र लोग कौन है? परमेश्वर के दास लोग। जब परमेश्वर के दास लोग हमारे घर में आते हैं, हम बुला के लाते हैं, हमारा कलीसिया में आने के समय अपने क्या है घर में बुला के लाते हैं, पौनाई करते हैं, आ, उसके लिए इधर लिखा है पवित्र लोगों की पाँव धोए करके। तो परमेश्वर के दास लोग का सेवा करना है, उनके क्या ज़रूरत है, उनके जीवन की क्या कमियां है, ये हम लोग को कैसे पता चल सकता है। उनके साथ हम एक अच्छा रिश्ता रखने से, एक अच्छा फ्रेंडशिप बनाने से हमको पता चलेगा और व्यक्ति के जीवन में या वो परमेश्वर के दास के जीवन में क्या कमियां है करके, उसके अनुसार हम उसके लिए सेवा कर सकते हैं, उनकी सहायता कर सकते हैं। ये फीबा उनके जीवन में किए है। और, और एक बात है दुखियों की सहायता की। दुखी लोगों को सहायता करने वाली व्यक्ति थी फीबा। हम आ, कैसे अपने कलीसिया में बहुत सारे लोग हैं, अपने विश्वासी लोगों के बीच में बहुत सारे ऐसा विश्वासी है बहुत दुख में रहने वाले लोग, उनको हम लोग कैसे पता चलेगा? हम उनके साथ एक अच्छा व्यवहार या अच्छा रिलेशन, ए गुड रिश्ता रखने के समय ही हमको पता चलेगा उनके क्या दुख की है, क्या दुख, दुख की क्या बात है करके हम पता कर सकते हैं। इसके एक करीब की अवस्था हमको होना चाहिए विश्वासियों के साथ, ताकि हम उनके दुख को जान सके, उनका आनंद को जान सके और उनके अनुसार उनकी सहायता कर सकते हैं। तो हमारे कलीसिया में जितने लोग दुख की अवस्था में हो, संकट की अवस्था में हो, उस समय हम क्या है उनको पता करके उनकी सहायता करना है, उनके लिए हेल्प करना है। उनके क्या आत्मिक ज़रूरतें होंगे, उनके भौतिक ज़रूरतें होंगे, शारीरिक ज़रूरतें होंगे, उनके जो भौतिक ज़रूरतें उनके जीवन में होंगे, लेकिन वो हम लोग को पता करना है, समझना है। तो उनके साथ रहना, उनके साथ बातचीत होना है, उनके साथ रिश्ता रखना है, ताकि हम उनकी हालत को जानकर उन हमारे विश्वासियों के लिए हम हेल्प कर सकते हैं। यहाँ पर फीबा वैसे किया है करके हम देख सकते हैं, इसलिए वो सेविका बनी है। देखो, परमेश्वर के लोगों का अवस्था को जानकर, उसके हाल को पता कर कर हम उनकी सेवा करना है। उसके लिए प्रभु हमें सहायता करे। और तीसरी और भी फिर आखिरी में क्या लिखा है, और हर एक भले भले कामों में मन लगाया करो। ऊपर में भी वही लिखा है, भले कामों में सुनाम रही है।
तो भले कामों में हम लोग को मन लगाना है। इंग्लिश में बहुत अच्छा एक पद लिख उधर दिया है, डिलीजेंटली। कैसे हम लोग ये सब काम करना है, डिलीजेंटली मतलब मन लगाकर, पूर्ण मन के साथ हम भले भले काम करना है। क्या क्या भले भले काम है, यही है। आगे हम लोग अभी देख चुके हैं, ये सब भले कामों में आ, आते हैं। ये सब हम लोग कैसे करना है, एक मन लगाकर, पूर्ण मन लगाकर हम लोग क्या है करना है, कभी कुड़कुड़ा के नहीं करना है। यहाँ पर हम देख सकते हैं फीबा अपने जीवन में भले कामों में सुनाम पाई है। हम देख सकते हैं वैसे ये भले भले काम करके फीबा ये ऐसा कलीसिया का सेविका बना है। कलीसिया में बहुत सारा काम है। कलीसिया में क्या है हम देख सकते हैं, हम बहुत बड़ा भाषण दे नहीं सकते हैं, हम बहुत बड़ा मीटिंग नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम लोग एक दूसरे के लिए प्रार्थना कर सकते हैं, एक दूसरे के लिए हम प्रोत्साहन कर सकते हैं, आत्मीय रूप से हम एक दूसरे को उत्साहित कर सकते हैं। उसके अलावा भौतिक ये, ये जो भौतिक रूप का भी सेवा होता है, हम दान दे सकते हैं, कलीसिया का कामों के लिए हम हाथ बढ़ा सकते हैं और कलीसिया भवन को हम साफ कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारा काम, आ, खाना प्रीति भोज के समय हम लोग बहन लोग खाना पीना सब बना कर खिला सकते हैं कलीसिया में। ये सब कामों में हम लोग हाथ बटा सकते हैं। देखो ये सब मेरे ख्याल से फीबा अपने जीवन में करके दिखाई है, इसलिए प्रेरित पौलुस ने फीबा के विषय में कहा, कहा है ये केंग्रिया की कलीसिया की सेविका है करके। यही है चौथा पॉइंट हम फीबा के जीवन से हम पा सकते हैं। प्रभु हमें सहायता करे फीबा के यही ए, क्या ए, जीवन के द्वारा हम अपने जीवन में भी आ, अपने आप को फर्क हो, मैं क्या सेवा करती है, क्या मैं एक सेविका है क्या अपना कलीसिया में? अगर नहीं है तो आज से लेकर हम सेवा करना है, कलीसिया के लिए सेवा करना है। उस सेवा में प्रभु हमें सहायता करे। इन वचनों के द्वारा प्रभु की नाम की स्तुति हो। आमीन।